Welcome student, आज हम लेक्चर थर्ड में अमानत पढ़ेंगे, ठीक है। इससे पहले हम लोगों ने सिलेबस देखा था कि अमानत में कौन कौन से चीज़ें हम लोग पढ़ेंगे। उसमें से पहला है पैमाइश। तो पैमाइश के अंदर में हम लोग अमानत पढ़ेंगे। तो देखते हैं हम लोग उसका डेफिनेशन क्या होता है। अमानत एक उर्दू का शब्द है जिसको अमानत बोलते हैं, और इसको अरबिक में अमीन बोलते हैं और हिंदी में ईमानदार बोलते हैं। तो डेफिनेशन देख लीजिए आप लोग। अमानत एक उर्दू का शब्द है जिसे अरबी में अमीन एवं हिंदी में ईमानदार बोलते हैं। जो ज़मीन को किसी भी हिस्से को सही से माप कर किसी पैमाने के अंदर में नक्शा को बना ले, उसको अमीन कहेंगे। मतलब अमीन वो है जो किसी भी ज़मीन को, किसी भी भूमि को, किसी टुकड़े भूमि को नाप करके उसी पैमाने पर नक्शा को तैयार करेगा और भू अभिलेख का जो अधिकार है खसरा को सही से अगर बना ले उसको अमीन बोलेंगे। अब अमीन का समाज में इंग्लिश में इसको सर्वेयर बोला जाता है। आप लोग नोट करना है तो नोट कर सकते हैं। अब नेक्स्ट टॉपिक है अमीन का समाज में क्या दायित्व और कर्तव्य है। अमीन को कभी भी क्रोधित, उत्तेजित नहीं होना चाहिए, उसको शांत स्वभाव का होना चाहिए। अगर कोई भी झगड़ा होता है, अगर ज़मीन के बंटवारे के संबंध में अगर किसी दो परिवार या दो अलग-अलग समाज में अगर किसी का झगड़ा होता है तो सबसे पहले कहाँ जाता है? अमीन के पास जाता है। और अमीन को ईमानदार होना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो क्या करेगा, एक जो दो पक्ष है किसी के पर्टिकुलर एक पक्ष के अंदर में फैसला नहीं देना, उसको जो सही है वही सही बताना है। तो दोनों पक्ष में अगर लड़ाई झगड़ा होता है तो अमीन के पास जाएगा भूमि को नापने के लिए, तो भूमि के पास जाएगा भूमि नपवाने के लिए। अमीन आता है तो अमीन को सही से जो भी उसका रकबा आता है उसको नक्शे में देख करके उसके ज़मीन को बता करके उन दोनों के दोनों पार्टी को झगड़े को सुलझाना चाहिए। तो उसी को यही हमारा अमीन का दायित्व होता है और समाज में इसका कर्तव्य है। आप लोग नोट कर सकते हैं। देखिए, अमीन को किसी भी मामले को गंभीरतापूर्वक सुलझाना एवं उसे कभी भी क्रोधित या उत्तेजित नहीं होना चाहिए। अमीन को अपना स्वाभिमान को भी बरकरार रखना चाहिए। समाज में दो व्यक्तियों में भूमि विवाद से संबंधित आपस में झगड़ा होता है तो उसे सर्वप्रथम अमीन के पास ही जाता है और अमीन को ऐसी स्थिति में सही ढंग से नापी करके दोनों व्यक्तियों को समझाकर झगड़ा समाप्त करना चाहिए। अब अगला टॉपिक आता है हमारा किश्तवार। आप लोगों ने सुना है क्या किश्तवार?
नहीं जानते? चलिए देखते हैं किश्तवार क्या होता है। किश्तवार क्या होता है? ग्राउंड में जाके, ग्राउंड मतलब सरजमी, जो भूमि है, ग्राउंड में जाके सरजमी को देखकर उसको मापी कर किसी पैमाने पे, उस नक्शे पे उस भूमि को नक्शा बनाना, उसको हम बोलते हैं किश्तवार। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में आने के चांसेस बहुत रहता है इसका। देखिए क्या है, सरजमी के अनुसार मापी कर नक्शा तैयार करने को किश्तवार कहते हैं। अब किश्तवार स्टार्ट कैसे करेंगे, कहाँ से करेंगे? हम गांव में गए, किसी पर्टिकुलर गांव का किश्तवार करना है तो गांव में पर्टिकुलर किसी पर्टिकुलर गांव में चले गए। गांव में जाने के बाद किस डायरेक्शन में स्टार्ट करेंगे? नॉर्थ, साउथ, ईस्ट, वेस्ट, उत्तर, पश्चिम, पूरब, दक्षिण, किधर से करेंगे? तो कहीं से भी नहीं करना होता है, इसका दिया हुआ है। नॉर्थ ईस्ट, नॉर्थ किश्तवार हमेशा उत्तर पश्चिम या नॉर्थ ईस्ट दिशा में किश्तवार किस डायरेक्शन में स्टार्ट करना चाहिए हमें? नॉर्थ ईस्ट के कोने से स्टार्ट करना चाहिए। लिखा है किश्तवार हमेशा किश्तवार हमेशा उत्तर पश्चिमी या नॉर्थ ईस्ट दिशा से कोने से प्रारंभ करना चाहिए। अब किश्तवार करने के लिए बंद किया क्या? किश्तवार में क्या होता है, किश्तवार करना हमें स्टार्ट करना है तो किसी गांव में चले गए, गांव में जाने के बाद नॉर्थ और ईस्ट के कोने से स्टार्ट करना है हमें। तो गांव के जितने भी खेत है या मौजा है उसका, गांव में जितने भी उसका लैंड आ रहा है, जो भी गांव है आपका, आपके गांव में देख लो आप किस गांव से रहते हो, उस गांव का हमें किश्तवार करना है। तो पूरे गांव का जो आउटर एरिया है, बाउंड्री उसका पूरा अच्छे से उसका मेजरमेंट करना होता है। और बाद में इतना ध्यान रखना चाहिए कि किसी भी किसान का या किसी भी रैयत का भूमि छूटना नहीं चाहिए। उसके जितने भी भूमि है वो सही सही से मेजरमेंट करके उसको अपने डायरी में नोट करेगा। तो वही हमारा किश्तवार स्टार्ट होता है। देखो क्या लिखा है, किश्तवार करते समय अमीन को मुख्य रूप से पूरे गांव को एक यूनिट मानकर सभी खेतों को रेखांकन करना चाहिए। मतलब गांव है, एक गांव को एक यूनिट मान लिया गया, ठीक है। यूनिट मानकर क्या किया है, यूनिट मानकर सभी खेतों को रेखांकन करना चाहिए, कोई भी खेत नहीं छूटना चाहिए, क्योंकि जो सर्वे के समय जो अधिकार अभिलेख तैयार किया जाता है वही रैयत का या कब्जादार का अधिकार माना जाता है। अगर किसी का मान लो आप लोग गए, आप लोग चले गए किश्तवार करने, अब किश्तवार करते समय किसी एक या दो पर्टिकुलर रैयत का खेत छूट जाता है, नहीं हो पाता है, तो हमेशा के लिए उस खेत का त्रुटि रह जाएगा, वो चेंज नहीं हो पाएगा, फिर उसको बहुत मुश्किल होगी, वो जाएगा ब्लॉक जाएगा, भूमि भू सुधार भू सुधार अधिनियम के अंतर्गत जाएगा और वहाँ जाके चेंज कराना चाहेगा तो चेंज होने में बहुत परेशानी होगी, उसको दिक्कत आएगी। तो किसी भी किसान का उसके भूमि नहीं छूटना चाहिए। तो और ज़्यादा भी नहीं नापना है और कम भी नहीं नापना, जितना है उतना ही नक्शे को देख करके नापना है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, किश्तवार के समय सभी खेतों के टुकड़ों को माप कर उनका नक्शा बनाकर सभी खेतों को मेरों का सही माप एवं रेखांकन करना चाहिए। अब छींटे एराजी क्या होता है, सुना आप लोगों ने? छींटे एराजी क्या होता है? ये हल्का इंस्पेक्टर या अमीन के गलती की वजह से ये काम हो जाता है। अगर आपके गांव में आया कोई अमीन या हल्का इंस्पेक्टर, या आप लोग जब बनोगे अमीन तो जाओगे किसी गांव में उसका मेजरमेंट करने या भू सर्वेक्षण करने, तो उस समय क्या होता है, आप मेजरमेंट करोगे तो गलती से किसी रैयत का मेजरमेंट नहीं हो पाएगा, छूट जाएगा और वो किसी दूसरे मौजे में, जो आप जिस मौजे में कर रहे हो उसका मेजरमेंट वहाँ नहीं हो करके उसके दूसरे मौजे में चला जाता है। किसकी गलती से? अमीन या हल्का इंस्पेक्टर की वजह से। उसको हम छींटे राजी कहते हैं। देखिए डेफिनेशन नोट कर लीजिएगा। सर्वे में बाउंड्री करते समय अमीन या हल्का इंस्पेक्टर से गलती की वजह से मौजे का ज़मीन किसी दूसरे मौजे में पैमाइश हो गई तो उसे हम छींटे राजी कहेंगे। अगला है हल्का नंबर। अब हल्का नंबर क्या होता है? पंचायत का जितने भी सीरियल नंबर होता है उसको हम हल्का नंबर कहते हैं। तो नोट कर लो, पंचायत के सीरियल नंबर को हम हल्का नंबर कह कहते हैं। अगला है जमाबंदी। जमाबंदी से क्या समझते हो? जमाबंदी एक रजिस्टर होता है, उस रजिस्टर में जो भी रैयत है उस रैयत का नाम, जमीन, खाता, खसरा नंबर वगैरह लिखा हुआ होता है। क्या हुआ था आज़ादी से पहले जब अंग्रेज़ थे उस समय अंग्रेज़ के टाइम पे जमाबंदी चलता था। अंग्रेज़ के टाइम पे जो भी और तू बैठा नहीं करना। क्या हुआ जब अंग्रेज अंग्रेजी अंग्रेज हुकूमत था तो उस समय जो भी खेत था वो किसी रैयत के पास नहीं होता था, एक ज़मींदार के पास होता था। तो जब ज़मींदारी उन्मूलन सिस्टम ख़त्म हुआ तो ज़मींदार अपने ज़मीन को सरकार को सौंपना था, तो सरकार को सौंप सौंपने गया तो उसमें क्या किया, एक रजिस्टर बनाया। उस रजिस्टर में जो भी किसान का ज़मीन था, जितना रकबा था हेक्टेयर में या डिसमिल में या एकड़ में, उस उस रजिस्टर के अंदर में उसका नाम, जाति का नाम, कौन सा ग्राम का है, किस गांव का है, किस ज़िले का है, किस हल्का का है, कौन सा थाना आता है, वो सब उसमें रजिस्टर में मेंटेन था। उस रजिस्टर को मेंटेन करके वो कहाँ दे आया, जिलाधिकारी मतलब डीएम को जा करके सौंप आया। वो क्या किया डीएम ने, उसको जो भी आपका सर्कल ऑफिसर होता है उसको दे दिया, या अंचलाधिकारी। अंचलाधिकारी के अंचलाधिकारी इसको नहीं संभाल सकता था तो इसको ग्राम सेवक को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। तो आपके जो भी ग्राम सेवक वगैरह होगा या अंचलाधिकारी होगा, वहाँ अंचलाधिकारी ऑफिस में आपको जमाबंदी का रजिस्टर मिल जाएगा। तो ये होता है जमाबंदी। जमाबंदी एक प्रकार का रजिस्टर होता है। इस रजिस्टर में प्रत्येक किसान की संपूर्ण भूमि का ब्यौरा रहता है। प्रत्येक गांव का जमाबंदी अलग अलग होती है। यह रजिस्टर अंचल कर्मचारी या ग्राम सेवक को दिया जाता है। ये हर गांव का अलग अलग रहेगा, किसी पर्टिकुलर गांव का मतलब दो तीन गांव को मिला करके एक रजिस्टर नहीं बनेगा, ठीक है। जैसे आपका अगर एक्स वाई जेड मोतिहारी या बंगाल या कोई भी किसी स्टेट में अगर गांव आएगा तो गांव का अलग अलग जमाबंदी होगा। आगे हम लोग देखेंगे अधिकार अभिलेख। अधिकार अभिलेख क्या होता है, बंद कर दो।